हाल ही के दिनों में राज्यों के नाम से बनी मूवीज पर काफी विवाद होता हुआ देखा गया, मसलन द केरला स्टोरी, कश्मीर फाइल्स और अब इस शुक्रवार को पर्दे पर रिलीज हुई देश के सबसे बड़े प्रदेश उत्तर प्रदेश के ऊपर बनी एक बड़ी हिंदी फिल्म। उत्तर प्रदेश की राजनीति पर केंद्रित हिंदी फिल्म का नाम द यूपी फाइल्स है। कभी क्राइम को लेकर बदनाम रहा उत्तर प्रदेश आज लॉ एंड ऑर्डर को लेकर कैसे एक मिसाल बन चुका है, ये मूवी इसी पटकथा पर आधारित है। उत्तर प्रदेश का पूरा विवरण समेटे हुए द यूपी फाइल्स में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से जुड़ा किरदार भी है, जिसे मनोज जोशी ने निभाया है। मनोज जोशी का चेहरा, उनके भगवा वस्त्र और अंदाज सब कुछ UP के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरह ही नजर आ रहा है। अब फिल्म मिर्जापुर में लाला का रोल निभाने वाले अनिल जॉर्ज इसमें विलन के रोल में नजर आने वाले हैं। नीरज सहाय द्वारा निर्देशित द यूपी फाइल्स भारतीय राजनीति की जटिलता को पर्दे के जरिए दर्शकों के सामने रखती है। फिल्म लगातार चर्चा में है। ऐसे में फिल्म के डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और एक्टर अनिल जॉर्ज से खास बातचीत भारत 24 ने की है, आपको सुनवाते हैं।
नमस्कार, भारत 24 देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं आयुष सूर्यवंशी। उत्तर प्रदेश लगातार चर्चाओं में है, खबरों में है। देश का सबसे बड़ा सियासी सूबा इस समय लगातार न्यूज में छाया हुआ है। हमारे साथ इस समय द यूपी फाइल्स की टीम मौजूद है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के किरदार में मनोज जोशी अगर दिख रहे हैं तो उसके पीछे की स्टोरी क्या है, ये हम इस टीम से समझने की कोशिश करेंगे। और हमारे साथ इस टीम के तीन खास अहम किरदार मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं कुलदीप जी, साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं, आपने शायद देखा ही होगा, पहचान की जरूरत नहीं है, लेकिन ऑफ स्क्रीन इनका नाम अनिल जॉर्ज है, लाला जी के नाम से फेमस है। सर, बर्फी लाए हैं क्या?
बर्फी मिलेगी, लेकिन पहले यूपी फाइल की बात हो जाए क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है। हमारी फिल्म जो है वो बहुत गर्म है, बर्फ़ी की बात करेंगे थोड़ी देर में।
ठीक है। और हमारे साथ मौजूद हैं नीरज जी भी। आ, सबसे पहले आखिर फिल्म की स्टोरी क्या है? क्या ये cm yogi आदित्यनाथ के इर्द गिर्द घूमती है या उन्होंने जो व्यवस्था दी है उसके इर्द गिर्द घूमती है? नीरज जी,
ये एक्चुअली में क्या है, योगी जी के ऊपर पूरी जीवनी ये बिल्कुल नहीं है, उनकी कहानी बिल्कुल नहीं है, बायोपिक नहीं है, ये उनके कैरेक्टर से इंस्पायर है।
बायोपिक नहीं है,
एक जो प्रदेश की बिगड़ी हुई जो व्यवस्था है उसको एक कौन सुधारेगा, तो उसके लिए एक ऐसा सीएम चाहिए जैसा योगी जी हैं। इसके लिए हम उनके थ्रू ये मैसेज देना चाहते हैं पूरे हिंदुस्तान के हर स्टेट को कि हर स्टेट जो इतना बिगड़ा हुआ है, इतनी व्यवस्था खराब है, क्राइम है, तो लॉ एंड ऑर्डर को स्थापित करने के लिए ऐसा ही सीएम चाहिए। ये सारे राज्य के मुख्यमंत्रियों को, सारे एमपी को, सारे एमएलए, एमएलसी सबको पिक्चर देखनी चाहिए और उससे सबक लेना चाहिए और अपने अपने राज्य में कानून व्यवस्था स्थापित करके राम राज्य लाना चाहिए।
आपका रोल क्या रहने वाला है सर इसमें?
आ, मेरे रोल के बारे में अगर मेरे ख़ास दोस्त डायरेक्टर साहब जो हैं वही आपको बताएंगे।
देखिए क्या है, जब ये व्यवस्था जो होती है तो एक गुड पॉलिटिशियन होते हैं, एक बैड पॉलिटिशियन होते हैं।
छोड़ दीजिए आप।
हम्म।
तो ये, ये वो जो हमारा जो कैरेक्टर है जो योगी जी से इंस्पायर होके वो गुड कैरेक्टर है, और उसके साथ जो एक राज्य में जो बैड पॉलिटिशियन होते हैं, जो इतने सालों से जो है लोग खाली जात वात पे और मतलब धर्म के नाम पे और वोट की जो राजनीति करते हैं, आज तक देश में प्रदेश में वो व्यवस्था नहीं दे पाए इसलिए, तो इसके लिए वो बैड पॉलिटिशियन है जिनको
हम्म। तो बैड पॉलिटिशियंस में तो कई नाम उत्तर प्रदेश में रहे हैं, चाहे वो मुख्तार की बात की जाए, चाहे वो अतीक की बात की जाए, कई सारे माफियाओं का नाम पूरब से लेकर पश्चिम तक जुड़ता है। सर का किरदार किसी से क्या जुड़ा हुआ है?
नहीं, मैंने बोला ना कि ये कि ओरिजिनल लाइफ पे नहीं है, उनकी जीवनी नहीं है, ये इंस्पायर हुई है।
हम्म।
तो ये हम पूरे हिंदुस्तान में खाली ये उत्तर प्रदेश के ही जो है जो ये आपने नाम लिए जो कुछ चंद लोगों के, खाली वही बैड पॉलिटिशियन नहीं है, पूरे हर स्टेट में बैड पॉलिटिशियन है जो जो शेड्यूल कास्ट पे, शेड्यूल ट्राइब्स पे, ओबीसी पे और जातवाद, अपने भाई भतीजावाद, ये सब चलने के देश को लूटने के लिए थोड़ी नहीं, नहीं जो राजनीति है ये जो है राजनीति जो धन बटोरने का साधन नहीं है, ये सेवा।
हम्म। हम्म। सर का लेकिन किरदार क्या रहने वाला है, किस तरह का किरदार है?
ये बैड पॉलिटिशियन का बोले ना, जो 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 अपने भाई भतीजा हमारे प्रदेशों में जो चल रहा है, लोग अपने कुछ काम तो करते नहीं, खाली वोट की राजनीति करते हैं, कुर्सी की राजनीति करते हैं, सत्ता की राजनीति करते हैं, उनको सिर्फ स्वार्थ है।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक जो है एक
योगी आदित्यनाथ ने कहा था एक बार विधानसभा में मिट्टी में मिला दूंगा, याद होगा आपको, आप बहुत चर्चित बयान था।
हम्म, जी जी
तो सर का किरदार तो लास्ट तक अनिल जौहर जी का जिंदा रहे, सभी दर्शक चाहेंगे।
जी।
क्या स्टोरी है इसके पीछे?
देखिए इस प्रदेश में और जो भी हर स्टेट में जितने भी गुंडा तत्व हैं उनको बिल्कुल मिट्टी में मिलाने का काम करना चाहिए।
आपका क्या है सर राज इसके पीछे? लास्ट तक हम देख पाएंगे आपको इस स्टोरी में, कुछ बताएंगे या इंतजार ही करवाएंगे?
नहीं नहीं नहीं, मैं इंतज़ार इसलिए नहीं करवाऊंगा क्योंकि आ, हमारे जो डायरेक्टर साहब हैं और हमारे जो प्रोड्यूसर साहब हैं कुलदीप जी और बड़े बाबूजी हमारे, तो इन्होंने मिल के जो एक ये मुद्दा उठाया है कि एक फ़िल्म जो इन्होंने तैयार की है बहुत ही खूबसूरत है और बहुत अच्छी है और इसको मैं चाहूँगा कि आ, आप सब लोग देखें और इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने के लिए मिलेंगी और बहुत आपको मज़ा आएगा इसमें।
हम्म। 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 ठीक है। अ, हाल के दिनों में राज्यों के आधार पर जो स्टोरीज है उनका एक चलन बढ़ा है, चाहे द केरला स्टोरी की बात की जाए, कश्मीर फाइल्स की बात की जाए, और अब देश के सबसे बड़े सियासी सूबे उत्तर प्रदेश के नाम पर आपकी फिल्म है। इसके पीछे उस टारगेट ऑडियंस को ग्रैब करने का कोई एक महत्व है या स्टोरी इतनी इंपॉर्टेंट थी जिसको दर्शाना, जिसको दिखाना जरूरी था?
नहीं, स्टोरी इम्पोर्टेंट थी, इसलिए एक एग्जाम्पल सेट किया है और सब प्रदेश देख सके इसके लिए।
हम्म।
बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि उसके ऊपर बनी है।
हम्म। ऐसी स्टोरीज में एक डेडलाइन के इतर एक एक दायरा भी होता है जहां आपको सीमित रहना होता है।
देखिए क्या है, जो इस, इस जो इस टाइप की पिक्चरें बनी है वो ज़्यादातर निगेटिव बनी है।
हम्म।
समस्या को दिखाया गया, समस्या का समाधान कैसे होगा ये नहीं दिखाया गया। हमारी मूवी में पॉजिटिव, हमारा जो सीएम है वो समस्याओं को कैसे प्रदेश से ख़त्म करके और राम राज्य स्थापित करता है, वो हमारी पिक्चर का पॉजिटिव वे में। हमको जो है बाबा साहब का जो संविधान है, हमको उसको ही टारगेट किया है हमने, और हमने लॉ एंड ऑर्डर को टारगेट किया है। और हमारी फिल्म में एक बहुत एक, एक ऐसा डायलॉग है जो हमारा कैरेक्टर बोलता है कि बाबा साहब भीमराव, बाबा साहब अम्बेडकर के कदर न, मतलब सॉरी, न इधर और न उधर।
न इधर न उधर, हाँ।
तो ये जो है हमारे पूरी फिल्म में जो है मैसेज है कि लॉ एंड ऑर्डर और बाबा साहब अम्बेडकर का संविधान ही मेन है। संविधान के हिसाब से सबको चलना होगा। देश सर्वोपरि है, न धर्म सर्वोपरि है, न कुछ इंसान सर्वोपरि है। पहले देश है, फिर देश के बाद सारे धर्म आते हैं। तो अगर आप एक
न, वो एक डायलॉग भी बहुत फेमस है, न गीता से न कुरान से देश चलेगा संविधान से।
न गीता, यही वही कहने का मतलब है कि बाबा साहब अम्बेडकर के जो संविधान है उसका पालन हर किसी को करना पड़ेगा। जो भी लॉ एंड ऑर्डर को तोड़ेगा उसको सजा मिलेगी और उसको जो मिट्टी में मिलाने का काम है वो होएगा, तभी तो आम लोग को सुख मिलेगा।
क्या कुछ बड़े इंसिडेंट्स आप बताइए जो UP से रेलेवेंट हो और उन बड़े इंसिडेंट को पर्दे पर भी एक अलग किरदार में एक अलग रूप से दर्शक देखने वाले हैं।
देखिए UP का हमने बैकग्राउंड लिया है, लेकिन ये हर स्टेट आज देखिए जो एक अभी जो योगी जी का जो कैरेक्टर है, जो उन्होंने उत्तर प्रदेश को एक ज़मीन से इतनी व्यवस्था ख़राब थी वहाँ से लेके आज इस लेवल पे लेके आए, तो ये मेरा कहने का मतलब है कि ये हर स्टेट जो, कोई भी स्टेट देखिए, कोई किसी का तालमेल नहीं, लोग एक दूसरे की टांग खींचते हैं, प्रदेश के बारे में कोई नहीं सोचता है। तो मतलब मेरा कहने का मतलब है कि हर प्रदेश के मुख्यमंत्री को, पूरे लोकसभा के एमपीज़ को, एमएलए को, एमएलसी को, सारे लोगों को ये पिक्चर देखनी चाहिए और अपने ऊपर शर्मिंदगी फील होगी उनको जब ये पिक्चर देखेंगे। उनको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और अगर सीख गए तो सारे स्टेट हिंदुस्तान में सही हो जाएंगे और उसके बाद हमारा देश जो है विश्वगुरु बनेगा।
ठीक है। लुक आपका बिल्कुल वही वाला है, वो एक वजन जो हम किरदार में देखते हैं लाला वाला, और उसी तरह से जो मुस्कुराते हैं वही दिख रहा है किरदार। इस इसमें रोल कितना बदला है, डायलॉग्स क्या हैं अहम, हम कैसे देखने वाले हैं अनिल जॉर्ज को इसमें?
इस मूवी में आ, ले आए तुम फिर वहीं मिर्ज़ापुर पे ना, बड़े हरामी हो बेटे।
<laughs> बिल्कुल वही किरदार जो है जो बिल्कुल, और शायद बर्फी भी आप लाए होंगे, या इस, इस बार योगी आदित्यनाथ का थोड़ा डर भी है क्या?
सुनना चाह रहे थे आप, है ना?
देखिए बर्फी हम जो है ये, ये जो हमारी पिक्चर है द यूपी फाइल्स, ये हम बर्फी लाए हैं। ये उन भ्रष्ट जो है नेताओं को, करप्ट नेताओं को और गुंडा तत्वों को खिलाने के लिए लाए हैं। बर्फी खिलाएंगे, उनको संविधान के हिसाब से कैसा चलना है वो सिखाएंगे हमारा कैरेक्टर।
आपके लिए क्या चैलेंज रहा? क्योंकि रोल तो उसी तरह का है, लेकिन उसमें एक कुछ नयापन हो, ये दर्शकों के लिए एक एक्टर के लिहाज से रहा होगा, चुनौती रही थी क्या?
हाँ बिल्कुल, हर कैरेक्टर में एक नयापन होता है, चाहे वो कोई भी कैरेक्टर हो, कोई भी ले लो आप, क्योंकि इसमें जो है मेरे कैरेक्टर का नाम है अब्दुल्ला, और जो मैंने पहले किए हैं मिर्ज़ापुर में लाला, मर्दानी में जो था वो वकील साहब थे, कल्कि में जो है पता नहीं आपने देखी कि नहीं देखी, इसलिए आप कल्कि का नाम नहीं ले रहे।
हम्म, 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 हम्म।
कल्कि में मैं, हाँ कोई बात नहीं, तो हम राजनीति वाले नहीं हैं, हम तो कलाकार हैं, मैं तो कलाकार हूँ।
नहीं, मैं राजनीति ज़्यादा देखता हूँ थोड़ा सा। मैंने मिर्ज़ापुर में आपकी कला देखी है,
हाँ और भी देखिए, कल कल्कि में देखिए, तो उसमें जो है वो बानी है, तो वो जो है किरदार कोई भी हो वो अलग होता है, नया होता है हमारे लिए।
देखूंगा मैं बिल्कुल। हम्म, हम्म,
और जो इसमें है वो बखूबी जो लिखा गया, जो मुझे करने के लिए मतलब मिला, जो दिया नीरज भाई ने और राइटर ने जो लिख के किया, तो वो उसमें बहुत अच्छा है, बिल्कुल अलग है, वो आपको अलग मिलेगा बिल्कुल।
हम्म, हम्म,
और जैसे मेरे मेरे हर किरदार में, कोई भी किरदार जो मैं करता हूँ, लाला जो है वो मर्दानी वाला नहीं दिखेगा, वकील नहीं दिखेगा वहाँ।
हम्म, हम्म,
और वैसे ही इसमें जो है ये जो इस कैरेक्टर का नाम है अब्दुल्ला, तो अब्दुल्ला में आपको कोई वैसा पुराना कैरेक्टर नहीं दिखेगा।
हम्म। हालांकि तमाम फिल्मों का आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन जो मेरे जहन में किरदार है लाला का, आप कह भी रहे हैं कि बार बार मैं उसी पर लेकर आ रहा हूँ, लेकिन आ, लेकिन आ, एक सीरीज़ से और जब हम फिल्मों पर पर्दे पर आते हैं तो उसमें एक एक्टर के लिए भी क्या कोई बदलाव होता है या उसी तरह से आ, काम करना होता है?
हाँ कोई बात नहीं, नहीं नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, बदलाव तो आएगा ना।
हाँ हाँ, क्या किस तरह का बदलाव?
अगर मुझे एंकर का रोल अदा करना पड़ेगा तो मैं थोड़ा सा सूटेड बूटेड होकर रहूँगा और फिर मैं हिलूंगा नहीं, जैसे अभी मैं हिल रहा हूँ, अभी तो फ्री हूँ ना, एक्टर हूँ, कलाकार हूँ, तो फिर तो जैसे आप खड़े ना ऐसे तो मुझे ऐसे ही खड़े रहना पड़ेगा है ना।
सोफिस्टिकेटेड, हाँ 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 हाँ। चलिए, ये हाँ सहजता है ये।
तो ये ये एक एक्टर का एक वो होता है, तो उसलिए फिर उसके लिए हमें मतलब वही करना पड़ता है जो हमें कैरेक्टर मिलता है।
हम्म। तो आप कहाँ से हैं सर, अगर मैं पूछूं माजरत के साथ ही, किस स्टेट से हैं?
मैं वैसे अपने अपने घर से हूँ। <laughs> मैं वैसे तो मैं चंडीगढ़ में मेरा जन्म हुआ था।
तो आप आपने UP को समझने की कोशिश के लिए UP में देखा, तो क्या समझा आपने UP के लिए, UP फाइल्स के लिए?
बिल्कुल UP में मैं बहुत रहा हूँ, आना हुआ था। UP फाइल्स के लिए मैंने ये समझा है कि जैसे अभी डायरेक्टर साहब ने बताया कि उस फिल्म में मैंने पूरी स्क्रिप्ट नहीं पढ़ी है, सॉरी, मुझे जो मेरे किरदार का रोल मिला,
हम्म, हम्म, हम्म। ये किरदार में डूबने के लिए किया आपने कि बाकी बाकी किरदारों को समझने की बजाय जो आपको मिला है अपने हिस्से का उसमें समझने के लिए डूबा रहूं मैं?
क्या चीज़ मैं वही करता हूँ ज़्यादातर। हाँ, क्योंकि मैं अपने कैरेक्टर को समझता हूँ पूरा, समझने के बाद उसको मैं पोर्ट्रेट करता हूँ।
हम्म,
और अभी फिल्म मैंने देखी नहीं है, मैं चाहूँगा कि मैं एक बार फिल्म देखूँ और आप
हम्म। तो अगर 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 मैं अगर लाला के इतर अगर कोई किरदार जान गया तो समझिए फिर तो मूवी बहुत ज़्यादा ही शानदार है।
हाँ वही वही
अगर डॉक्टर साहब का दावा जो है, जो उसमें अगर वजन है।
दावा दावा है, देखिएगा आप, इनका कैरेक्टर जो है बहुत स्ट्रांग कैरेक्टर है।
हाँ।
और जब जब करप्शन अपनी चरम सीमा पे होता है तभी हमारा ऐसा हीरो जो है वो सीएम पैदा होता है और फिर वो कैसा जो है
हाँ, हाँ, ऑपोजिशन में ये फ़िल्म।
हम्म।
वो गुंडागर्दी और सबको ख़त्म करके भय मुक्त बनाता है राज्य को।
अ, इस तरह की, अ, जो मूवीज़ रहती हैं उसमें कई बार राजनीतिक विरोध प्रदर्शन भी होते हैं, चाहे वो कश्मीर को लेकर हो, केरल को लेकर हो, इसमें एक पॉलिटिकल पॉइंट भी उठ जाता है, क्योंकि आप एक साइड हैं या आप कह सकते हैं कि वो सत्य की तरफ हम सत्य दिखा रहे हैं, फैक्ट्स दिखा रहे हैं, लेकिन उसमें फिर राजनीतिक विरोधाभास भी होते हैं। जब ये फिल्म बन रही थी उस तरह का कोई, अ, संशय या डाउट था मन में आपके?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, हमने कोई पॉलिटिकल फिल्म नहीं बनाई है, ये काल्पनिक फिल्म है कोई पूरी, और ऐसा कुछ नहीं है कि, अ, किसकी बायोपिक है, ऐसा कुछ नहीं, किसी को रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है ये, इसलिए अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं है इसमें, और ना हमको लगता है कि हमने किसी का उसमें कुछ किया है, इसलिए
हम्म। किसी को रिफ्लेक्ट नहीं कर रही। हम्म। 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 कोई इस तरह का, अ, फैक्टर नहीं इसमें।
नहीं, इसमें सर
अ, क्यों देखने जाएं हम ये फिल्म? सबसे, अ, आसान सवाल और सबसे अहम सवाल।
देखिए, ये पिक्चर जब देखने जाएंगे ना तो ये राजनीतिक महकमे में और भ्रष्ट प्रशासनिक महकमे में और जो लोग गलत हैं उनको एक बार भय जरूर होगा ये फिल्म देख के, और वो भय मुक्त बनाएंगे हमारे जो है सीएम हमारी पिक्चर का।
कई, अ, राजनीतिक शख्सियतों ने भी इसकी तारीफ की। केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले का स्टेटमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने ऐसे बड़ा अच्छा बताया, देखा भी ये फिल्म उन्होंने।
देखिए
और, और किन लोगों ने इसको लेकर क्या क्या प्रतिक्रियाएं हैं, कैसा अभी तक का अनुभव आपका, लगातार आप प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं।
देखिए, जितने भी लोगों ने देखा है ना वो, वो बहुत इम्प्रेस हुए हैं।
ये छब्बीस तारीख को आ रही है।
चलिए, इसी हंसी और इसी खुशी के साथ, अ, इस बातचीत को हम यहाँ विराम देंगे। लेकिन यूपी फाइल्स में लाला जी का किरदार, हालांकि किरदार का नाम इस बार बदला है, लेकिन उनका कहना है कि वजन किरदार में उतना ही होगा। और साथ ही उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा सूबा है, 25 करोड़ की आबादी है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ फिर से सत्ता में है, लोकसभा चुनाव के नतीजे अलग आए, लेकिन तमाम राजनीतिक वजहों के इतर इस फिल्म में यूपी का जो मॉडल है उसको दिखाने की कोशिश की गई है। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही, बने रहिए भारत 24 के साथ।